एक दिन आकाश, पदम, रंजन और रवि ने शहर से दूर एक पिकनिक पर जाने का फैसला किया। उन्होंने सोचा कि यह एक मजेदार यात्रा होगी, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि यह यात्रा उनकी जिंदगी की सबसे मजेदार यात्रा बनने वाली है। वे चारों एक पुरानी जीप में सवार होकर निकले। जीप इतनी पुरानी थी कि कभी कभी उसमें से अजीब अजीब आवाजें आने लगती। रास्ते में रंजन ने कहा, मुझे लगता है हमें रास्ता भटकना नहीं चाहिए, इसलिए मैंने एक नक्शा साथ लाया है। आकाश ने नक्शा देखा और हंसी मजाक में कहा, रंजन, यह नक्शा उल्टा है। सब हंसने लगे और नक्शा ठीक से पढ़ने की कोशिश करने लगे। जैसे ही वे जंगल के पास पहुंचे, पदम ने कहा, चलो कुछ खाने का इंतजाम करते हैं। उन्होंने एक छोटा सा कैंप लगाया और खाना बनाना शुरू किया। पदम ने कहा, मैंने विशेष रूप से पिज्जा बनाने का सामान लाया है। पदम ने पिज्जा बनाना शुरू किया, लेकिन उसने गलती से नमक की जगह चीनी डाल दी। जब पिज्जा तैयार हुआ और सबने पहला कॉल लिया तो सब हंसते हंसते लोटपोट हो गए। ये पिज्जा तो मिठाई जैसा लग रहा है, रवि ने कहा। इसके बाद उन्होंने सोचा कि क्यों ना एक छोटा सा खेल खेला जाए। आकाश ने सुझाव दिया कि वे छिपने और ढूंढने का खेल खेलें। रवि ने सबसे पहले छिपने की कोशिश की, लेकिन उसने एक बड़े पेड़ के पीछे छिपने की बजाय पेड़ पर चढ़ने की कोशिश की और गिर गया। सबने जोर जोर से हंसना शुरू कर दिया। पदम ने छिपने के लिए एक गड्ढा चुना, लेकिन उसे अंदाजा नहीं था कि वह गड्ढा कीचड़ से भरा है। जब वह गड्ढे में गिरा तो वह कीचड़ में सन गया और सबकी हंसी का पात्र बन गया। रंजन ने सबसे मजेदार छिपने का तरीका चुना। वह एक बड़े पत्थर के पीछे छिप गया, लेकिन पत्थर इतना छोटा था कि उसका शरीर बाहर ही दिख रहा था। आकाश ने उसे तुरंत ढूंढ लिया और सब हंसने लगे। शाम होते होते चारों दोस्त एक दूसरे की मजेदार हरकतों पर हंसते हुए पिकनिक खत्म करने लगे। रास्ते में लौटते वक्त जीप ने अचानक बंद कर दी। अब क्या करें? रंजन ने पूछा। आकाश ने कहा, चलो धक्का लगाते हैं। चारों ने मिलकर जीप को धक्का देना शुरू किया और हंसी मजाक के बीच जीप चालू हो गई। और वे दोस्त, उन्होंने तय किया कि हर साल एक ऐसी मजेदार यात्रा करेंगे।